नमस्ते और गुड़ मॉर्निंग आज मैं मंडे सुबह सुबह आपके पास इसलिए आया हूँ कि आज से एक नया वीक शुरू हो रहा है हर मंडे तो मैंने सोचा क्यों नहीं आपको एक जनरल वीक का गाइडेंस आपको दिया जाए तो जो वीकली गाइडेंस है वो हम तीन जो मेजर एरिया होते हैं हमारे वीक जो 20 तारिक से 26 तारिक तक यानि मंडे टू साटरडे का है उसके लिए एक जनरली करियर के लिए कैसा रहने वाला है career के लिए जो card आया है वो आया है participation card तो career के लिए अगर आप अपने team members के साथ मिलके काम करते हैं तो कोई एक बहुत बड़ा achievement आप कर सकते हैं इस week में काम के हिसाब से plus अगर आप किसी नई job या कोई नई opportunity के लिए भी अगर देख रहे हैं तो आपको उसके लिए आपके friends या आपका जो circle है उससे आपको काफी ज़्यादा benefit मिलने के chances हैं अब आते हैं हम finance पे Finance का जो इस हफते का card है वो है moment to moment from Osho Zandtaro moment to moment card ये कहता है कि अगर आप किसी property की deal करने वाले हैं इस week में तो थोड़ा सा documentation और alert रहने की बहुत ज़्यादा जरूरत है क्योंकि हो सकता है कि उस में कोई न कोई gap हो जिसके कारण आपको कुछ नुकसान उठाना पड़ सकता है लेकिन एक चीज़ और है अगर ये deal आप करते हैं financially ये long time में आपके लिए काफी ज़्यादा prosper रहने वाली है especially property के लिए रह गई बात इन general finance के लिए तो जो भी expenses आप करने वाले हैं या इस हफते ठीक है या investment specifically उसके लिए थोड़ा सा alert रहिएगा मतलब किसी के कहने पर आके कोई investment ऐसा मत कर वेज़ेगा जिसके कारण आपको आगे जाके नुकसान है अब हम आते हैं relationship पर relationship के लिए जो card आया है वो आया है inner voice inner voice card हमें इस week के लिए relationship का ये guidance देता है कि अगर आपके relations में कोई conflict चल रहे हैं या आप किसी चीज़ के बारे में decide नहीं कर पा रहे हैं इस हफते बहुत ज़्यादा chances है कि आपको एक clarity मिलेगी कि आपकी relationship किस direction में आपको लेकर जानी है और अगर कोई conflict है तो उसका solution भी आपको बहुत ज़्यादी clearly मिलने की बहुत ज़्यादा chances है और इसके अलावा जो एक सबसे बड़ी चीज़ है कि आप relationship में अपने अंदर की बात सुने जो लोगों की नहीं अपनी सुने और अगर वो उसको आप follow करते हैं तो आपके relationship को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोख सकता है तो ये था आपके लिए weekly guidance और फिर अभी मैं थोड़ी दर के बाद Instagram पर भी जाओंगा अगर आप Instagram पर हैं तो आप मुझे follow कर सकते हैं तो ये था आपके लिए 20 से 26 तारी तक का general guidance और फिर हम live में बहुत जल्दी मिलेंगे आपके साथ Thank you so much